Hey welcome YouTube, I am Aniket and you are watching vetstudy. तो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ histology of male reproductive system को, और सबसे पहले देखते हैं कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर हमारा आता है testis, ठीक है, epididymis, vas deferens, accessory genital gland, urethra and penis. ये सारी चीज़ें मिलकर ही मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को फॉर्म करती हैं। तो मैं एक एक करके सभी स्ट्रक्चर्स की histology को डिस्कस करूंगा। इसमें सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर testis की histology को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो testis का जो स्ट्रक्चर होता है ये कुछ ऐसा होता है, और यहाँ पर मैं अभी हर एक स्ट्रक्चर को डिफाइन करूँगा कि एक्चुअल में कि कौन से स्ट्रक्चर क्या होता है और वो किसका बना रहता है, क्या उसमें सेल्स होती हैं, किस टाइप की सेल्स होती हैं। आप एक ओवरव्यू देख लीजिए कि testis का स्ट्रक्चर होता कैसा है। तो हमारा जो testis हैं इसका रोल क्या है मेल के अंदर, ठीक है। तो रोल, अ, testis का है दो काम है, प्रोडक्शन ऑफ, दो चीज़ का प्रोडक्शन करता है, पहला हमारा स्पर्मेटोजोआ और दूसरा हमारा मेल सेक्स हार्मोन जो कि टेस्टोस्टेरोन है। तो testis का जो फंक्शन है वो ये है, ठीक है। और टाइप ऑफ ग्लैंड, मतलब कि testis हमारा जब हार्मोन का प्रोडक्शन कर रहा है तो it means it is a type of gland, ठीक है। तो कौन सा टाइप है, तो यहाँ पर हमारा ये साइटोजिनस टाइप ऑफ ग्लैंड है। क्यों साइटोजिनस का मतलब क्या है, मतलब कि क्योंकि ये हमारी लिविंग जर्म सेल्स को हमारा प्रोड्यूस कर रहा है जो कि हमारी स्पर्मेटोजोआ, तो इसलिए हम इसे साइटोजिनस ग्लैंड बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारी कंपाउंड ट्यूबुलर ग्लैंड भी है। कंपाउंड ट्यूबुलर ग्लैंड का मतलब क्या होता है कि जिनका कंपाउंड डक्ट सिस्टम होता है, ठीक है ना, कंपाउंड डक्ट सिस्टम होता है, जैसे कि किडनी और mucus gland in the mouth, वो भी इसके एग्जाम्पल हैं। तो ये हमारा कंपाउंड ट्यूबुलर ग्लैंड है, ठीक है। अभी मैंने आपको पीछे स्ट्रक्चर में बताया था जहाँ पे डक्ट सिस्टम इसमें दिख रहा था, वो मैं आगे और डिस्कस करूंगा। जो हमारी तीसरी चीज़ आती है इसमें वो है लेयर्स, ठीक है। लेयर्स या फिर ट्यूनिक्स भी बोल सकते हैं ऑफ the testis, ठीक है। तो इसके अंदर हमारी तीन मेन लेयर्स आती हैं testis की। ये है हमारी ट्यूनिका वेजाइनलिस, ठीक है, tunica albuginea and tunica vasculosa, ठीक है। ट्यूनिका वेजाइनलिस के अंदर हमारी फर्दर दो आती हैं, ठीक है, एक पेराइटल एक विसरल है, वो मैं आगे डिस्कस करता हूँ। अब ये जो तीनों लेयर हैं ये हमारी बाहर से अंदर की तरफ हैं, ठीक है, तो फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड ये हमारी testis की लेयर है। इसके बाद मैं डिस्कस करता हूँ कि एक्चुअल में जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है testis का। तो testis के अंदर हमारा देखिए जो मैंने बताया ट्यूनिका वेजिनलिस, तो ट्यूनिका वेजाइनलिस जो हमारी पेराइटल है, ठीक है, पेराइटल मतलब कि बाहर की साइड, वो हमारी ट्यूनिका वेजाइनलिस रिफ्लेक्सा इसे हम बोलते हैं, जो हमारी बाहर की साइड प्रेजेंट होती है। फिर आती है हमारी ट्यूनिका वेजाइनलिस प्रोप्रिया, जिसे हम पेराइटल भी बोलते हैं, जो अंदर की साइड होती है, ठीक है।
और इन दोनों के बीच में हमारी प्रेजेंट होती है ट्यूनिका वेजाइनलिस कैविटी, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो कैविटी बन जाती है उसे हम कैविटी बोल देते हैं, ट्यूनिका वेजाइनलिस कैविटी। इसके बाद ट्यूनिका वेजाइनलिस के जस्ट अंदर हमारी ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया प्रेजेंट होती है, ठीक है। और ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया के अंदर हमारी ट्यूनिका वस्क्यूलोसा प्रेजेंट होती है। ये हमारी cavity of the tunica vaginalis है। इसके बाद ये अंदर जाने के बाद हमें पता चलता है कि यहाँ पर ये हमारे seminiferous tubules हैं, ठीक है। ये हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं जहाँ पे एक्चुअल में स्पर्म फॉर्मेशन या फिर स्पर्मेटोजेनेसिस होती है, ठीक है। इसके बाद हमारा यहाँ पर ये हमारे रेटी testis हैं। रेटी testis जब ये बहुत सारे आ, मिल जाते हैं, स्ट्रेट seminiferous tubules मिलते हैं, तो हमारा ये रेटी testis का फॉर्मेशन करते हैं। इसके बाद हमारा ईफ्रेंट डक्टियोल्स आते हैं और ईफ्रेंट डक्टियोल्स आगे जाके बना लेते हैं हेड ऑफ द एपिडिडाइमस, जिसे हम कैपुट भी बोलते हैं। इसके बाद हमारा बॉडी ऑफ द एपिडिडाइमस आता है, then we have tail of epididymis, ठीक है। और फिर इसके मतलब ये पूरा एपिडिडाइमस स्टार्ट हो जाता है। तो एपिडिडाइमस को हम आगे देखेंगे, अभी तो हमें सिर्फ और सिर्फ testis पर फोकस करना है। तो यहाँ पर हमें देखते हैं कि तीनों लेयर में क्या-क्या डिफरेंस होता है। तो हमारी सबसे पहली थी ट्यूनिका वेजाइनलिस, जिसमें हमारी दो लेयर्स थी, पहली थी हमारी पैराइटल और दूसरी थी हमारी विसरल। तो पैराइटल को हम रिफ्लेक्सा बोलते हैं और विसरल को हम प्रोप्रिया बोलते हैं, tunica reflexa and tunica propria. ये हमारी पेरिटोनियम से डिराइव्ड हमारी आ, ये लेयर होती है, क्योंकि हमारे ये जो testis हैं ये डिसेंड होते हैं फ्रॉम द एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है। तो ये हमारी पेरिटोनियम से डिराइव्ड रहती है। इसके बाद आती है हमारी ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। ये जो ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया है ये हमारा कैप्सूल, ये कैप्सूल की तरह होती है, ठीक है। ये जो testis है उन्हें कवर करती है कैप्सूल की तरह, और यहाँ पर ये क्या है, ये डेंस फाइब्रस कैप्सूल है, ठीक है। डेंस फाइब्रस काफ़ी थिक होती है, ठीक है। इसके बाद हमारा आता है ट्यूनिका वस्क्यूलोसा। जो ट्यूनिका वस्क्यूलोसा है ये ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया के अंदर प्रेजेंट होती है, मतलब ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया के बाद, ठीक है, अंदर की साइड हमारी ट्यूनिका वस्क्यूलोसा प्रेजेंट होगी, और ये हमारी एरियोलर और वस्कुलर मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। तो ये हमारे मतलब यहाँ पर हाईली ब्लड सप्लाई ज़्यादा होती है। इसके बाद देखते हैं हम, हमने डिस्कस कर ली लेयर्स को। इसके बाद एक और डायग्राम है जिसके अंदर मैं सारी छोटी छोटी जो टर्म्स हैं उन्हें डिस्कस करूंगा, और ये टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इनका कहीं भी यूज़ होता है, ठीक है। सबसे पहली जो इस सबसे इम्पॉर्टेंट ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया, और ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया ही हमारी डिवाइड कर देती है पूरे जो पैरेन्काइमा है, मतलब कि पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है testis का, उसे वो डिवाइड कर देती है इनटू लोब्यूल्स, ठीक है। और इन्हीं लोब्यूल्स के अंदर हमारे प्रेजेंट होते हैं seminiferous tubules. तो अभी तो हमें क्या देखना है, पहले ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। तो ये ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया ने डिवाइड कर दिया, ठीक है, इनटू लोब्यूल्स, और फिर ये उसके बाद आगे बढ़ी, आगे बढ़ के यहाँ पे कंडेंस हो जाती है, ठीक है। कंडेंस होकर यहाँ पे थिक बैंड बना लेती है, उसी को हम बोलते हैं मीडियास्टेनम testis. अब देखते हैं कि मीडियास्टेनम testis का रोल क्या है यहाँ पर।
तो देखिए यहाँ पर ये हमारे seminiferous tubules हैं, ठीक है। seminiferous tubules पे हमारा एक्चुअल में स्पर्म फॉर्मेशन होगा, ठीक है। स्पर्म फॉर्मेशन होने के बाद ये यहाँ पर आगे जाएगा और ये स्ट्रेट कुछ ट्यूब्यूल्स आते हैं, ठीक है, ये ग्रीन वाले जो हैं, इन स्ट्रेट ट्यूब्यूल्स को हम बोलते हैं ट्यूबुलाई रेक्टाई, ठीक है। टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ट्यूबुलाई रेक्टाई या फिर स्ट्रेट seminiferous tubules भी इन्हें हम बोलते हैं। फिर ये ट्यूबुलाई रेक्टाई आगे आगे जाके मिलते हैं और ये फॉर्म कर लेते हैं रेटी testis, ठीक है। रेटी testis को सपोर्ट करने के लिए मीडियास्टिनम testis यहाँ पे प्रेजेंट होती है। ये रेटी testis को सपोर्ट करती है, प्लस ये ब्लड सप्लाई को भी सपोर्ट करती है, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। उसके बाद ये रेटी testis आगे जाके बनाती हैं ईफ्रेंट डक्टियोल्स, और ये ईफ्रेंट डक्टियोल्स आगे जाके बनाते हैं हमारे हेड ऑफ एपिडिडाइमस के अंदर जुड़ जाते हैं और फिर तो एपिडिडाइमस स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि ये जो seminiferous tubules हैं इनके बीच में ये जो स्पेस प्रेजेंट होते हैं ग्रीन से कलर के, ये हमारा है इंटरस्टिशियल स्पेस। तो ये हमारा पूरे का पूरे testis का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो मैंने आपको बता दिया, ग्रॉस स्ट्रक्चर मैंने आपको बता दिया। अब देखते हैं कि एक्चुअल में कौन-कौन सी यहाँ पे सेल प्रेजेंट होती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं seminiferous tubules में। तो seminiferous tubules के अंदर ये हमारा क्या होता है, एक्चुअली ये हाईली कॉइल्ड एक स्ट्रक्चर होता है और ये एक्चुअल साइट है स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए या फिर स्पर्म फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। तो अब किसी भी स्ट्रक्चर की histology डिस्कस करने के लिए मुझे कुछ जो ये लेयर्स हैं, मतलब एपिथेलियम, कनेक्टिव टिश्यू, मसल्स, यही तो मैं डिस्कस करूंगा histology के अंदर। तो सबसे पहले इसके डिस्कस करते हैं एपिथेलियम को। तो एपिथेलियम के अंदर इसकी दो टाइप की सेल्स प्रेजेंट होती हैं। पहली है हमारी सस्टेंटा, सस्टेंटाक्यूलर सेल्स और दूसरी है हमारी स्पर्मेटोजेनिक सेल। तो सस्टेंटाक्यूलर सेल्स को हम सर्टोली सेल्स भी बोलते हैं और जो स्पर्मेटोजेनिक सेल्स होती हैं वो हमारी स्पर्म फॉर्मिंग सेल होती हैं, जो स्पर्म को फॉर्म करती हैं। तो जो हमारी सस्टेंटाकुलर या फिर सर्टोली सेल्स हैं, ये हमारी, अब मुझे histology डिस्कस करनी है तो एक्चुअल में histology डिस्कस करने का मतलब क्या है कि जब आप उस सेल को माइक्रोस्कोप के अंदर देखें तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाएँ उस सेल को दूसरी सेल से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो सेल्स हैं ये हमारी टॉल रहती हैं, इरेगुलरली कॉलमनार रहती हैं, ठीक है, और ये प्रेजेंट होती हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर। इसके बाद इसका जो न्यूक्लियस रहता है वो लाइटली स्टेन्ड रहता है, ठीक है, ओवल वेसिकुलर रहता है, मतलब कि बाहर बाहर ज़्यादा डार्क रहता है, अंदर लाइट रहता है, ठीक है। और इसके बाद हमारे जो इसका साइटोप्लाज्म है वो लूज रेटिकुलर स्ट्रक्चर को शो करता है। तो ये तो हमारा कुछ था सर, क्योंकि सर्टोली सेल का फंक्शन क्या है, सर्टोली सेल हमारी नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं स्पर्मेटोजोआ को, ठीक है ना, क्योंकि स्पर्मेटिड जो है वो पहले स्पर्मेटोजोआ बनने से पहले वो स्पर्मेटिड रहता है और उसका जो हेड है वो एम्बेडेड रहता है इन द सर्टोली सेल, उसके बाद वो स्पर्मेटोजोआ बनता है, तो ये वहाँ पे नरिशमेंट प्रोवाइड करती है।
तो अब आ, कुछ बातें और स्पर्मेटोजेनिक सेल्स के बारे में देख लेते हैं। तो स्पर्मेटोजेनिक सेल्स का जो न्यूक्लियस है वो वेरिए वेरिएशंस होती हैं उनके अंदर, वो वेरी करता है, ठीक है, क्योंकि ये सेल्स क्या हैं, ये डिवाइड करती रहती हैं, रिडक्शन डिवीजन इनके अंदर होता रहता है, ठीक है। और न्यूक्लियस जो स्पर, न्यूक्लियस ऑफ स्पर्मेटिड जो है वो हमारा राउंड रहता है, डार्कली स्टेन्ड रहता है, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो स्पर्मेटिड है, स्पर्मेटिड कन्वर्ट होते हैं स्पर्मेटोजोआ के अंदर, ठीक है। तो बट यहाँ पर एक आपके आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा, ट्वेल्थ के एनसीईआरटी के अंदर भी क्लियरली लिखा हुआ है कि स्पर्मेटिड ट्रांसफॉर्म होते हैं स्पर्मेटोजोआ के अंदर, ठीक है। वो डिवाइड नहीं होते, वो ट्रांसफॉर्म होते हैं, मतलब यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन होता है ना कि डिवीजन। ये चीज़ याद रखने वाली बात है, ठीक है। तो स्पर्मेटिड ट्रांसफॉर्म होते हैं स्पर्मेटोजोआ के अंदर। इसके बाद बात आती है, तो हमने seminiferous tubules को हमने डिस्कस कर लिया। seminiferous ट्यूब्यूल से बाहर निकले थे तो हमें क्या मिला था, इंटरस्टिशियल स्पेस मिला था। तो उस इंटरस्टिशियल स्पेस के अंदर हमारी क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, तो उस इंटरस्टिशियल स्पेस के अंदर हमारा इंटरस्टिशियल टिश्यू प्रेजेंट होता है, जो कि हमारा थिन कोलेजन टिश्यू है, मतलब कोलेजन फाइबर भी वहाँ पे प्रेजेंट होगा, ठीक है। साथ ही साथ वहाँ पे blood vessels, nerve supply, interstitial cell, macrophages और मास्ट सेल प्रेजेंट होती हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट और ध्यान देने वाली बात है ये लिडिक सेल्स। ये लिडिक सेल क्या होती हैं, ये ही हमारे जो मेल हार्मोन है, मेल सेक्स हार्मोन या फिर टेस्टोस्टेरोन, उसे प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है। तो दो काम मैंने बताए थे, एक तो मेल सेक्स हार्मोन को प्रोड्यूस करना और दूसरा आ, जो स्पर्मेटोजोआ है उसे प्रोड्यूस करना। तो स्पर्मेटोजोआ तो मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि मेल सेक्स हार्मोन को कौन प्रोड्यूस कर रहा है, वो है लिडिक सेल। अब देखिए कि ये लिडिक सेल एक्चुअल में प्रेजेंट कहाँ पर होती हैं। तो यहाँ पर मैं स्ट्रक्चर एक दिखाता हूँ आपको। देखिए ये स्ट्रक्चर है seminiferous ट्यूब्यूल का क्रॉस सेक्शन है, ठीक है। यहाँ पर ये हमारे seminiferous tubules हैं। अब seminiferous tubules के अंदर हमारी स्पर्मेटोजेनिक सेल होंगी, ठीक है। तो सबसे बाहर है हमारी स्पर्मेटोगोनिया, फिर आती है हमारी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, फिर है हमारी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, ठीक है। उसके बाद हमारा आएगा स्पर्मेटिड, और स्पर्मेटिड के बाद, ठीक है, स्पर्मेटिड के बाद हमारी ये जो है ये हमारे स्पर्मेटोजोआ हैं जो एक्चुअली फंक्शन है, ठीक है। अब ये जो है ना, ये जो यहाँ पे मैंने मार्क कर रखा है, ये है हमारा इंटरस्टिशियल स्पेस, और इसी इंटरस्टिशियल स्पेस के अंदर मैंने जो अभी आपको बताया थी सारी चीज़ लीडिक सेल वो सब यहाँ पर ही प्रेजेंट होती है। तो वो स्पेस जो दो seminiferous tubules के बीच में प्रेजेंट होता है वो हमारा इंटरस्टिशियल स्पेस है, और इसी के अंदर हमारी आ, क्या बोलते हैं जो लीडिक सेल्स हैं वो प्रेजेंट होंगी। इसके बाद हम देखते हैं कि हमने डिस्कस कर ली एपिथेलियम को, ठीक है, एपिथेलियम हमने डिस्कस कर ली। अब देखते हैं कि मसल्स लेयर क्या कुछ होती हैं, ठीक है। हम हमें यह भी देखना है कि एक्चुअल में कोई seminiferous जो ये हमारा ट्यूब्यूल्स हैं इनके अंदर कोई मसल लेयर होती है क्या, तो ये तो आंसर है नो, कोई भी हमारी इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होती मसल लेयर, ठीक है।
इसके बाद हमारा है कनेक्टिव टिश्यू। कनेक्टिव टिश्यू हमारा क्या प्रेजेंट होता है seminiferous ट्यूब्यूल के अंदर? तो जो हमारी बेसमेंट मेम्ब्रेन है ना, बेसमेंट मेम्ब्रेन को जो सपोर्ट प्रोवाइड करता है लैमिनेटेड कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है, seminiferous ट्यूब्यूल के अंदर। तो यहाँ पर हमारा कि जो इसकी एपिथेलियम है, देखिए उसके अंदर क्या होता है। इसकी एपिथेलियम जैसे जैसे आप ट्यूबुलर रेक्टाई के अंदर आगे बढ़ेंगे तो जो इसकी एपिथेलियम है वो कॉल्यूमिनार से कन्वर्ट हो जाएगी क्यूबॉइडल के अंदर, ठीक है। और अगर आप रिटी testis की बात करते हैं तो रिटी testis के अंदर हमारी वो स्क्वैमस से कन्वर्ट हो जाएगी कॉल्यूमिनार के अंदर। तो ये तो थी दोनों की एपिथेलियम के अंदर डिफरेंस। फिर आती है मसल, तो मसल्स दोनों के अंदर प्रेजेंट नहीं होती। कनेक्टिव टिश्यू की मैं बात करूं तो ये जो ये ट्यूबुलर रेक्टाई है ना, ये हमारी dense connective tissue of mediastinum से कवर्ड रहता है और ये भी सेम रहता है, ठीक है। मैंने बताया था मीडियास्टेनम जो कि हमारी डिराइव्ड रहती है ट्यूनिका एल्विजीनिया से, ठीक है। आप जो मैंने फर्स्ट स्लाइड के अंदर, फर्स्ट या सेकेंड स्लाइड के अंदर जो मैंने स्ट्रक्चर दिखाया था उसे आप रेफर कर सकते हैं। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं ईफ्रेंट डक्टियोल्स को, ठीक है। ईफ्रेंट डक्टियोल्स भी मैं आपको शो कर चुका हूँ। तो ईफ्रेंट डक्टियोल्स के अंदर सबसे पहले वही एपिथेलियम को हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें जो एपिथेलियम होती है वो हमारी सिंपल कॉलमिनार सीलिएटेड सेल्स की एपिथेलियम होती है, मतलब कॉलम शेप्ड हमारी सेल्स रहेंगी और उनके ऊपर सीलिया प्रेजेंट रहेगा, बट किसी के ऊपर सीलिया प्रेजेंट है, किसी के ऊपर नहीं रहेगा, ठीक है, alternating with the non ciliated, ठीक है। तो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर इसमें प्रेजेंट होगा। इसके बाद मैं मसल्स की बात करता हूँ। तो मसल्स आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पर पहली बार मसल्स आई हैं, इससे पहले कहीं भी मसल्स नहीं थी। और यहाँ पर कौन सी मसल आई हैं, वो है सर्कुलर लेयर, ठीक है, circular layer of smooth muscle यहाँ पर प्रेजेंट होती है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ कनेक्टिव टिश्यू की, तो कनेक्टिव टिश्यू हमारा यहाँ पे लूज कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होता है in the space between tubules. मतलब जैसे मैंने बताया था कि दो ट्यूब्यूल्स हैं, ठीक है, तो उनके बीच में जो भी स्पेस हमारा प्रेजेंट होगा वो हमारा लूज कनेक्टिव टिश्यू वहाँ पे हमारा प्रेजेंट होगा। तो इसी के साथ मैं यहाँ पर वीडियो को एंड करता हूँ और अगली वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करूँगा histology of the epididymis. Thanks for watching. If you like then please press the thumbs up and subscribe to vetstudy.